अई हैलो दोस्तो टेक्णिकल गाइडिलाइन में एक बार फिर से आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा कि यूट्यूप पर प्लेडियो को कैसे क्रेट करते हैं और प्ले लिश्ट में अलग-अलग वीडियोू को कैसे ऐड करते हैं दोस्तो जब भी हम यू लिश्ट का इस्तिमाल कर सकते हैं प्ले लिश्ट में आप अलग लग नाम से प्ले लिश्ट बना सकते हैं और उसमें आप अलग लग वीडियो को एड़ कर सकते हैं ताकि आप इन फ्यूचर कभी भी उन वीडियो को देखना चाहें तो बिना सर्च किये उन वीडियो को आप प्ले लिस्ट में जाके प्ले कर सकते हैं, तो बने रहे हैं मिरे साथ इस वीडियो में और वीडियो को बिना स्किप किए लाश्ट तक देखते रहे हैं, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो वीडियो के नीचे ये जो सब्सक्राइब बटन है इस पे आप अभी तुरंद क्लिक कीजिए इसके बाद इस बेल आइकन पे क्लिक कीजिए और उपर all notification पर क्लिक कर लेजिए इससे आपको इस चैनल पे आने वाले हर नए वीडियो की notification मिल जाएगी और आप हर नए वीडियो को सबसे पहले देख सकते हैं तो दोस्तों जब भी आप YouTube open करते हैं नीचे आपको बहुत सारे टैब दिखते हैं राइट साइड में नीचे ये जो option है लाइबरेरी का इस पर आप क्लिक कीजिएगा क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे देखिए playlist का option मिलेगा इसमें आपको क्लिक करना है new playlist पर आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको playlist का नाम डालने के लिए बोला जाएगा जो नाम से आप playlist बनाना चाहते हैं तो चलिए मैं यहां पर एक नाम दे देता हूँ My Favorite Song और Create पर क्लिक करता हूँ तो यह देखिए My Favorite Song नाम से एक प्लेलिस्ट बन गया चलिए मैं एक और प्लेलिस्ट बना लेता हूँ जैसे यह अप रिफ्रेस करेंगे तो यहां पर देखिए My Favorite Song नाम का प्लेलिस्ट बन चुका है अब फिर से और एक प्लेलिस्ट बना लेता हूँ अब यहां पर देखिए आपको आपका जो रिसेंटली जो अपने वीडियो वाच किया है वो वीडियो यहां पर आपको दिख जाएंगे इसमें से आप कोई भी वीडियो को एड कर सकते हैं प्लेलिस्ट बनाने के पहले तो फिलाल मैं एड नहीं कर रहा हूँ मैं Next पर क्लिक करता हूँ और यह दूसरा प्लेलिस्ट बना लेता हूँ Educational और Create पर क्लिक करता हूँ इस तरह से मैंने दो प्लेलिस्ट बना लिया है Educational, My Favorite इसी तरह से और एक प्लेलिस्ट मैं बना लेता हूँ फिर यहां पर आप Next कीजिएगा और यहां पर डाल देता हूँ Technology इसी तरह से आप प्लेलिस्ट बना सकते हैं एक और playlist में बना लेता हूं movie नाम का तो मैंने 4 playlist बना लिया इसी तरह से आप playlist बना सकते हैं अब मैं आपको बताता हूं कि आप इन playlist में वीडियो को कैसे add कर सकते हैं आप simply YouTube open किजेगा और जो video आप play करके देखना चाहते हैं और मान लेजे वह वीडियो आपको अच्छा लग गया जैसे मान लेजे मैं इसे उपन करता हूँ तो उपन करने के बाद यहां पर देखिए एक आप्सन आता है यह देखिए save आप इस पर क्लिक किजिएगा तो यह save to recent playlist दिखाएगा यहां से आपको change करना है change करके आप इस में से जैसे मान लेजे मैं इसे technology में डाल देता हूँ और नीचे done कर देना है तो यह आपका उस folder में उस playlist में save हो जाएगा इसी तरह से मान लेजे यह जो वीडियो है इसे मैं play करता हूँ और इसे playlist में add करने चाहता हूँ तो यहां पर फिर से save वाला option है इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद फिर से यहां change करना है और यहां से अपने अनुसार जो भी फोल्डर में जो भी प्लेलिस्ट में आप add करना चाहते हैं आप एक से ज्यादा playlist में भी same video को रख सकते हैं तो फिलाल मैं इसे एक ही playlist में रखना चाहता हूँ यह भी educational type में मान लेता हूँ तो इस पर click कर देता हूँ और done कर देता हूँ मान लेजे यह जिस type का video है आपके पास उस नाम से कोई playlist बना हुए नहीं है तो जब भी आप add करेंगे तो add करने के बाद यहां पर फिर से new playlist का भी option आता है तो आप यहां से भी playlist नया बना सकते हैं और नीचे में यहां पर देखिए privacy privacy option है इस पर आप click किजिएगा तो यहां पर तीन option आएंगे public, unlisted और private अगर private रखते हैं तो किवल आप ही उन videos को उन playlist को play कर सकते हैं और अगर आप public रखते हैं तो कभी कभी क्या होता है कोई लोग अगर search करते हैं तो उनका जो search result आता है YouTube में उसमें आपका भी playlist आ सकता है तो वो भी देख सकते हैं और अगर unlisted करते हैं तो आप playlist का आपका जो link होगा वो link आप जिस person को send करेंगे वही किवल आपका playlist को play कर पाएंगे तो फिलाल मैं private ही रहने देता हूँ और यहाँ पर मैं एक और नाम दे देता हूँ news इसके बाद नीचे create पर click करता हूँ तो मेरे पास और एक playlist बन गया है अब एक ही playlist में मान लेजिए आपके पास बहुत सारे वीडियो हैं आप उन वीडियो को जब play करेंगे तो एक के बा तो चलिए मैं आपको play करके भी दिखा देता हूँ एक same playlist में और भी वीडियो डाल लेता हूँ यहां से library में जाता हूँ और यहां से educational इसमें कुछ और वीडियो एड़ कर लेता हूँ चलिए मैं यहां से इसे यहां पर देखिए वीडियो को बीना play करके भी आप add कर सकते हैं कोई भी वीडियो के नीचे यह देखिए यहां पर तीन डॉट दिया हुए रहता है आप इस पर click करेंगे तो इसमें पर option आता है save to playlist तो चलिए मैं यहां से इसमें add कर देता हूँ इसके बाद यह वाला भी add कर देता हूँ दन शेब टू प्लेलिस्ट गुवी मैं add कर दिया है फिर से इसे भी add कर लेता हूँ अब चलिए यहां से मैं playlist को open कर लेता हूँ देखिए यहां पर कौन से playlist में कितना video है आप देख सकते हैं movie में मैंने दो video डाला है तो इस पर open करता हूँ यहां पर video है उस time update नहीं हुआ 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 तो इसे मैं जब भी play करूंगा तो यहां पर play button है इसे play करने से यह जिस order में है उसी order में play होगा इस तरह से आप playlist बना सकते हैं और आप अगर यह प्ले लिस्ट को टीवी पे चलाना चाहते हैं तो यहां पर यह जो तीन डॉट है इस पर क्लिक किजएगा यहां पर देखिए watch on tv option है आप इस पर क्लिक किजएगा यहां पर अभी आपका अभी यहां पर कोई tv on नहीं है और वाइफाई से connected नहीं है अगर आपका सेम वाइफाई पे कोई tv connected होगा तो आप उन टीवी में भी चला सकते हैं प्ले कर सकते हैं तो इस तरह से आप प्ले लिस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं इससे क्या होगा आपको कोई भी वीडियो डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपक प्ले लिस्ट में जाके उन वीडियो को प्ले कर सकते हैं क्योंकि कभी कभी क्या होता है कुछ दिन बाद हम किसी वीडियो को सर्च करते हैं तो नहीं मिलता है लेकिन प्ले लिस्ट में अगर एड रहेगा तो आप कभी भी उस वीडियो को प्ले कर सकते हैं अगर वह वीडि तक मेरे इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो वीडियो की नेज़े subscribe बटन पर click कर लिजे और उपर all पर click करके all notification को on कर लिजे इससे आपको आने वाले हर नए वीडियो की notification मिलती रहेगी तो मिलते हैं इसी तरह के एक और नए वीडियो के साथ तब तक के लिए bye and take care